Welcome student, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल CCC WiFi Study पर। तो आप सभी के लिए क्लास रेडी है, आप सभी लोग जल्दी से फटाफट से क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए ताकि और भी स्टूडेंट्स क्लास को ज्वाइन कर सकें। और आज का ये क्लास नंबर थर्ड है, इससे पहले के दो क्लास आपको करा चुके हैं। अगर आपने वो क्लास नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से वो दोनों क्लास आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस क्लास की। और आज का सबसे पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? John McCarthy, Vint Cerf, Charles Babbage या लेडी एडा। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसका शॉर्ट नेम है एआई, काफी क्वेश्चन पूछा भी जा रहा है यहाँ से, तो इसका जो जनक है वो किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर आपका पहला ऑप्शन हो जाएगा जॉन मैकार्थी। ठीक है, याद रखना है आपको, जॉन मैकार्थी को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जनक कहा जाता है। अब नेक्स्ट है, वेब डिजाइनिंग में प्रयुक्त होने वाली सबसे आम भाषा कौन सी है? ठीक है, वेब डिजाइनिंग में प्रयुक्त होने वाली सबसे आम भाषा पूछी गई है कौन सी है? तो भाई सबसे आम भाषा है एचटीएमएल। ठीक है, एचटीएमएल जिसका पूरा नाम क्या होता है? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। ध्यान रखना है, hyper text markup language HTML, जो कि वेब डिजाइनिंग में प्रयुक्त होने वाली सबसे आम भाषा है। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन है, Amazon.com किस मॉडल का प्रकार है? Amazon.com एक वेबसाइट है जो कि किस मॉडल में आती है? बी टू बी में आती है, बी टू सी में आती है, सी टू सी या फिर सी टू बी में आती है। तो अभी आपको पता है कि Amazon.com एक आपकी ई कॉमर्स साइट है, है ना, लेकिन ये किस कैटेगरी में यानी कि किस मॉडल में आती है? तो ये बिजनेस टू कस्टमर है, है ना, बिजनेस टू कस्टमर यानी कि ऑप्शन बी होगा, बी टू सी के मॉडल में आती है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी डेटाबेस की भाषा नहीं है? कौन सी डेटाबेस की भाषा नहीं है? तो अब आपका आंसर क्या होगा? ठीक है, बिल्कुल समय नहीं लगेगा आपको, फास्ट क्लास मिलने वाली है और ये 100 क्वेश्चन बहुत जल्दी कवर होंगे आपके, बस आप देखते जाइए क्योंकि हर क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो यहां पर आपका ऑप्शन नंबर सी, बेसिक। कौन सी डेटाबेस की भाषा नहीं है? तो आपको पता चला कि बेसिक नहीं है, लेकिन बाकी जब है ये सब के सब डेटाबेस की लैंग्वेज है, ये भी आपको पता चला साथ साथ डीडीएल, डीसीएल और डीएमएल, इसका भी याद रखा करो क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, लिब्रे ऑफिस में वर्ड प्रोसेसिंग क्या है? अगर वर्ड प्रोसेसिंग की बात करें लिब्रे ऑफिस के अंदर, जो कि आपके नया सिलेबस ऐड किया गया है, है ना, एमएस ऑफिस की तरह, तो उसमें अगर वर्ड प्रोसेसिंग की बात करें तो क्या होगा? ड्रा, इंप्रेस, कैल्क या राइटर। देखो लिब्रे ऑफिस में जो वर्ड प्रोसेसर है वो क्या है? राइटर है, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए अब अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में स्प्रेडशीट क्या है? तो ये भी जान लेते हैं भाई, स्प्रेडशीट क्या होता है। तो लिब्रे ऑफिस में स्प्रेडशीट क्या होता है? कैल्क। ठीक है, कैल्क एक ऐसा प्रोग्राम है जो कि स्प्रेडशीट प्रोग्राम है लिब्रे ऑफिस का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में एसी को डीसी में कौन परिवर्तित करता है? ठीक है, एसी को डीसी में कौन परिवर्तित करता है? तो यहां पर आपका करेक्ट जवाब क्या होगा?
तो यहां पर हो जाएगा ऑप्शन डी SMPS। ठीक है, SMPS क्या करता है? AC को DC में कन्वर्ट करता है। अगला क्वेश्चन है, कीबोर्ड का आविष्कार किसने किया? कीबोर्ड का आविष्कार किसने किया? तो यहां पर आपके सामने चार ऑप्शन है। यहां पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए क्रिस्टोफर लेथम शॉल्स ने किया। ठीक है, पहला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। अब अगला क्वेश्चन है, B2B का पूर्ण रूप क्या है? B2B का फुल फॉर्म आपसे पूछा गया है, कौन सा होगा? तो यहां पर आपका करेक्ट जवाब क्या हो जाएगा? B2B का फुल फॉर्म। ठीक है, देखो यहां पर आपका करेक्ट आंसर होगा बिजनेस टू बिजनेस, जो कि ऑप्शन में कहीं दिया नहीं गया है, तो यहां पर अभी हम सही कर देते हैं इसको पहले, बिजनेस टू बिजनेस यहां पर होने वाला है। ठीक है, तो यहां पर आपका आप सी ऑप्शन हो जाएगा business to business. B to B का मतलब होता है business to business, option C यहां पर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, MICR code की पहली तीन लाइनें क्या दर्शाती हैं? MICR code की फर्स्ट तीन लाइनें क्या दर्शाती हैं? तो शहर का कोड, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, HTTPS में S को लिखा जाता है। HTTPS में S क्या होता है? तो यहां पर आपका हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट सिक्योर। ठीक है, क्या लिखा जाता है? सिक्योर। कुछ बच्चे सिक्योरिटी पे टिक कर देते हैं, बट नहीं, सिक्योर होने वाला है यहां पर आपका answer option first. HTTPS में S को लिखते हैं सिक्योर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स से जुड़ी बड़ी संख्या में उपकरणों को स्वचालित रूप से संवाद करना पड़ता है। ठीक है, मनुष्यों के माध्यम से नहीं, वो मशीन आपस में संवाद करती हैं, इसे क्या कहते हैं? इंटरनेट ऑफ थिंग्स से जुड़ी बड़ी संख्या में उपकरणों को स्वचालित रूप से आपस में संवाद करना पड़ता है, मनुष्यों के माध्यम से नहीं, इसे क्या कहते हैं? P2B, M2M, inter cloud या स्काईनेट? तो इसे कहेंगे M2M, machine to machine, ध्यान रखना है, M2M इसे कहेंगे। अगला क्वेश्चन है, पहली स्वीकृति IoT device का क्या नाम था? ठीक है, तो यहां पर आपका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? Option B ATM, option number B होगा ATM। अगला क्वेश्चन है, नेटवर्क की डैश को बेहतर बनाने के लिए पासवर्ड का उपयोग किया जाता है। तो नेटवर्क की सुरक्षा को बेहतर बनाने के लिए ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन है, वायरस होते हैं मानव द्वारा निर्मित, प्राकृतिक, मशीन द्वारा निर्मित या उपरोक्त सभी। तो वायरस कैसे होते हैं? मानव द्वारा निर्मित होते हैं, ऑप्शन ए होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन एक एंटीवायरस प्रोग्राम है? कौन एक एंटीवायरस प्रोग्राम है? तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, ये सभी के सभी एंटीवायरस प्रोग्राम है, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, एक सॉफ्टवेयर रोबोट किसके समान होता है? एक कार्यकारी उपयोगकर्ता, एक वर्चुअल वर्कर, एक बिजनेस उपयोगकर्ता अथवा कोई विचार नहीं है। ठीक है, तो यहां पर क्या होगा? एक वर्चुअल वर्कर के समान, एक सॉफ्टवेयर रोबोट एक वर्चुअल वर्कर के समान होता है। अब अगला क्वेश्चन है, IPv4 कितने बिट का होता है? तो IPv4 कितने बिट का होता है? ऑप्शन बी होगा 32 बिट, ठीक है, 32 बिट का होता है। ध्यान रखना है, सभी क्वेश्चन रट लेना है, 100 क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं इस क्लास में। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? तो सर्च इंजन यहां पर आपको बताना है कौन सा नहीं है। तो option C Messenger search engine नहीं है, ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। और मैसेंजर क्या है? एक इंस्टेंट मैसेजिंग है, ठीक है, आईएम जिसे बोल सकते हैं, इंस्टेंट मैसेजिंग का एग्जांपल है मैसेंजर। अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में सबसे अधिक जूम साइज कितना होता है? मैक्सिमम जूम साइज कितना होता है? राइटर की अगर बात करें तो 600% होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी होगा। अब अगला क्वेश्चन, लिब्रे ऑफिस के मिनिमम और मैक्सिमम फंड साइज क्या होते हैं? लिब्रे ऑफिस में अगर देखा जाए तो सबसे कम और सबसे ज्यादा फंड साइज क्या हो सकता है? तो 6 और 96, ऑप्शन बी, ठीक है, सबसे कम फंड मिलेगा आपको 6 और सबसे ज्यादा मिलेगा 96। अब अगला क्वेश्चन है, GUI का फुल फॉर्म क्या है? तो GUI का पूरा नाम क्या होता है? तो यहां पर होगा option first graphical user interface, जिसका पूरा नाम होता है, है ना, GUI का full form graphical user interface. अगला क्वेश्चन है, फेसबुक के खोजकर्ता कौन है? फेसबुक के खोजकर्ता कौन है? तो यहां पर आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी मार्क जुकरबर्ग, जो कि फेसबुक के खोजकर्ता हैं। अगला क्वेश्चन है, VCC की फुल फॉर्म क्या है? BCC की फुल फॉर्म क्या होती है? तो यहां पर हो जाएगा blind carbon copy, option number B आपका करेक्ट जवाब होगा। अगला क्वेश्चन ये रहा, इक्वल Product पचास कामा माइनस सात का मानक क्या होगा? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी माइनस तीन सौ पचास। ओके, अगला क्वेश्चन ये रहा, लिब्रे ऑफिस कैल्क में सेल के फॉर्मेट डायलॉग बॉक्स ओपन करने की शॉर्टकट की क्या है? ठीक है, कैल्क की अगर बात करें तो वहां पर format cell format dialog box अगर ओपन करना है तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या यूज करेंगे? तो कंट्रोल वन यूज करेंगे, control one option number D आपका राइट आंसर होगा। अब अगला क्वेश्चन ये रहा, DNS का पूरा नाम क्या है? DNS का फुल फॉर्म क्या होता है बताइए फटाफट से, आपका राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा डोमेन नेम सिस्टम, जो कि DNS का पूरा नाम होता है डोमेन नेम सिस्टम। अगला क्वेश्चन ये रहा, ब्राउजर में नई टैब ओपन करने की शॉर्टकट की। एक ब्राउजर में अगर आप काम कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि एक नई टैब ओपन हो जाए, तब क्या शॉर्टकट की यूज करेंगे? कंट्रोल टी, ऑप्शन बी, है ना, कंट्रोल के साथ टी प्रेस करेंगे। अगला क्वेश्चन ये रहा, SMTP में एम से तात्पर्य है, SMTP में एम से क्या तात्पर्य है? अब आपका जवाब क्या होगा? जल्दी से आंसर भेज दीजिए फटाफट से। तो SMTP में एम से मतलब होता है मेल, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट जवाब, ठीक है। Simple mail transfer protocol full form होता है, तो सिंपल मेल हो जाएगा यहां पर एस। अगला क्वेश्चन ये रहा, डैश टेलीकम्युनिकेशन डिवाइस का एक उदाहरण है, keyboard, mouse, printer, modem. Telecommunication का कौन सा एग्जांपल हो सकता है भाई? तो यहां पर होगा डी ऑप्शन आपका मोडम, है ना, मोडम आपका हो जाएगा करेक्ट जवाब। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, केवाईसी से आशय है, कौन सा होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर? केवाईसी का मतलब क्या होता है? तो केवाईसी का मतलब होता है know your customer, option number B होगा करेक्ट जवाब।
आज का क्लास बस यहीं तक। उम्मीद करता हूँ क्लास सभी को पसंद आया होगा। क्लास अच्छा लगा उसके लाइक करें, शेयर करें और जो भी साथी चैनल पर नए हों आप लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें ताकि नोटिफिकेशन भी सभी को मिलता रहे। Thanks for watching, thank you, good night all.